हाई किरिकेटर्स मैं यूसुफ मनसूरी कृटच और लाइफ कोच स्पोर्ट्स के लिए यह स्टड़ी करें काफी बच्चे कन्फ्यूज रहते हैं काफी बच्चे पन्द शीज के बागते हैं और कहीन कहीन पेरिंस भी इस बाससे काफी परेशान रहते हैं और काईज ये वीडियो बहुत ही शानदार होने वाला है आप चितने भी बच्चे हैं खुद भी देखें और अपने पेरेंट्स को भी दिखाएं बहुत कमाल की वीडियो बनाने की कोशिश है आपको मेरे हाथ में एक डायरी दिख रही है और राइटिंग और रीडिंग क्योंकि जो बैसिक फाउंडेशन ना सुटेडी से इ cabe leg अगर अपनी जो बश्जिक जो भी आपकी सांदेशन है आ जो बैसिक कर और यह सरासर आपकी लाइफ के लिए आपके फ्यूचर के लिए काफी मतर्न टिसाइडवांटेश को आपको समझना पड़ेगा हम किसी भी चीज पे मनतन करते हैं चिंतन करते हैं और उसको इसको मनी मन में डिस्क्राइब करते हैं तो मैं आज अब वीडियो बनाओंगो तो कुछ न कुछ चीज न मैं भूल सकता हूं तो आज मैं डायरी लेके हो उसमें नोट बनाये दो भागों में च वह एकनिस करते हैं तोस्ट में उसका कारन पता किया है कि जब अपने सब्सक्राइब क में था चीज में कंवाली अडिये हैं लेवल सें डोपामाइन व है इंक्रीज होता है और उससे हमें सैटिस्रक्शन मिलता है कि मुझा आ रहा है तो यह बहुत ज़रूरी है स्पोर्ट केलना बहुत ज़रूर इकाज की हम अगर स्पोर्ट नहीं खेलेंगे ना तो हमारी जो फिटनेस वह इंक्रीज नहीं हो सकती अगर हम कोई आउट्डोर एक् बताए सिर्फ यह नहीं कि आप अच्छे नंबरदार हैं, study का मतलब यह नहीं कि इसकी जा रहे हैं, study का मतलब पता क्या है, understand yourself. आप स्टडी करेंगे तो आप मैंटल ग्रोथ कर पाएंगे जो कि बहुत जरूरी और बहुत ही मतला इंपोर्टेंट टॉपिक है किसी भी स्टुएंट के लिए किसी भी परसन के लिए और अगर सैल्फ डैवलमेंट की बात की जाए तो आप जितनी अच्छी स्टडी करेंगे आप मतलब अच्छी-ची किताबों को पढ़ेंगे तो आप सैल्फ डैवलमेंट कर पाएंगे आप मेनिंग्स को समझ पाएंगे आप लोगों की जो सेंटेंसिस हैं वो समझ पाएंगे अगर आपने अच्छी स्टडी करी आपका भी से अच्छा पढ़ाई पर ध्यान दे र अगर आप बिजनिस में जाएंगे तो आपने अगर स्टेडी करिये तो आपको पता है कि मुझे कैसे अपनी चीजों को अच्छा करना है कैसे मदब पर्जेंट करना है चीजों को कैसे मदब चीजों को दिखाना है ताकि मैं अच्छा बिजनिसमें बन पहूं मैं अपने प्र लोगों से अलग रहते हैं, अगर आपने अच्छी study करी है, आपका mind sharp रहता है, आप एक दम actions ले सकते हैं, और काफी चीज़े आप अच्छी कर सकते हैं, study के level की अगर बात की जाए, अभी तो मैंने कुछ points बता है, sports के point of view से और study के point of view से, अब मैं बात करता हूँ, अगर हम sports केलते हैं, तो fit body रहती है, healthy body रहती है, और आपका posture बड़ा नाइस रहता है, आप मतलब good looking लगते हैं, तो यह बहुत जरूरी पार्ट है, study तो first priority मैं देता हूँ, और देता रहूँगा, क्योंकि अगर sports केल रहे हैं, वो आपके लिए अच्छा है, आपकी body के लिए आपके लाइफ में, भी हर किसी के, आप sports अच्छा केल रहे हैं, मान लिए कि आप बहुत अच्छे, अपनी age group में आप solid है, और आपने पढ़ाई को बिल्कुल नेगलेट कर रखा है, आप sports ऐसा चीज है, sports ऐसी, मतलब, ऐसा मतलब खेल है आपके लिए, कोई भी outdoor sports, कि आप अच्छे player क्यों नो, आप injured हो जाओ, तो कोई रोक नहीं सकता, आप अच्छे effort मारें, injured हो जाओ, कोई रोक नहीं सकता है, आपके trials हा रहे हैं, आप trial match में injured होगे, कोई रोक नहीं सकता है, लाइफ को तो खेर एक second का नहीं पता, लेकिन एक मैं बात कह रहा हूँ, और खास क होगी उनके अंदर, और वो चीज़े उनको एक अच्छा captain बनाती है, उनको अच्छा decision making लेने में उनको मदद करती है, जो की बहुत ज़रूरी है, क्योंकि quick action time होता है, actions होते है, quick react करना होता है, आपको जल्दी respond करना होता है, आप बिल्कुल भी time नहीं ले सकते हैं, वो आ प्लस पॉइंट क्या है, जितने भी बच्चे है, पेरेंट्स अगर देख रहे हैं, तो अच्छे से सुनो, अच्छे से देखो, कि अगर आपका बच्चा स्टेडी कर रहा है, तो मुझे लगता है कि वो distraction जिन चीज़ों सो और बच्चों को और यह उनको नहीं होगी, आज जिन बना नहीं कर रहा है इस सब चीजों के लिए, बट क्या कि लिमिटेड होने चिए, बिल्कुल लिमिटेड भाल, इतने लिमिटेड कि ठीक है, कभी कबार गेम्स केलने भी ज़रूरी है, बट उनको मतलब इन चीज़ों से खाली टाइम ऑज्जे से एडिक्ट हो रहे है कई ने कि उनका टाइम को सिफ्ट किया जाए अभी वो मैच ओर नहीं है पेरेंस को समझना होगा उनके कोचिस को समझना होगा उनके टीचर्स को समझना होगा कि उनका टाइम है वो मैनेज किया जाए उनका टाइम मैनेजमेंट बनाए जाए ताकि वो स्टडी करे अच्छी स् तो स्पोर्स को पसंड करते हैं। cortex मखिलर है और तो आप और बच्चों की बात की जा पलीई बहुत की जाए बात की जाए कोई भी काम को च्छे तरीके से करने की। और आपकी body language बहुत अलग होगी और आप और बच्चों से काफी अलग दिखेंगे पता पेरेंट्स के लिए पेरेंट्स प्लीज बच्चों परे numbers का pressure बढ़ डालो number is not a great quality of any student quality is कि बच्चक कैसे चीजों को learn कर रहा है कैसे understand कर रहा है behavior कैसा किसी भी चीज को लेके बतलब वो चीजों को समझपा रहा है नहीं समझपा रहा है copy paste बच्चा ना तयार करें एक unique identity है हर एक बच्चे की हर player की तो आप उसको pick करें उसको judge करें as a parents और सपोर्ट करें अगरो किसी भी sports में जाना चाहता है और साथ के साथ अगर बच्चा जादा ही active है जादा ही attractive है किसी भी sports को लेके लेकिन आपका काम है कि इसको starting से पुश करें study बिल्कुल करनी है study must part study आपको करनी पड़ेगी यह आपका basic है यह आपका foundation है life का इसको तो करना ही पड़ेगा और इसको motivate करें उसको encourage करें sports में तो वह आपके आपके बच्चे के लिए अच्छा होगा और आपकी जो जो आपकी thinking है वह भी positive direction में जाती ही दिख the sports में बट उसकी study चल रही थी तो कुछ नबुच कर लेगा और by chance successful हो जाता है तो plus plus point है तो कुछ मतला हमने किसी भी काम को करना है तो हम सिर्फ ना process को follow कर सकते है results हमारे पास नहीं है कि हम यह नहीं सो सकते हम यह नहीं कर सकते हम वह चीज़ अचीज करी लेंगे attitude होना enjoy करना है हम अपिने सके साथ करेंगे तो काफी चीज़े हम अपने पक्ष में कर लेंगे मुझे लगता है कि मैं शौट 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 मीनिंग्स वर्ड्स आपको ऐसे डिस्क्राइब किया है बट उनको मैं ब्रीफ में नहीं समझा पा रहा हूं क्योंकि वीडियो ब अगर अच्छा बन गया आपने टाइम मैनेजमेंट बना लिया तो आप अपनी लाइफ को अच्छी तिशा में ले जाएंगे और यह बहुत ज़रूरी है उन बच्चों के लिए जो लाइफ में कुछ करना चाहते हैं और कोई भी बच्चा है ना बेस नहीं है हर बच्चे क अंदर एक यूनिक टैलेंट है हर बच्चा कोई ना कोई पोटेंशन लेके पैदा हुआ है ऐसा कोई भी बच्चा नहीं जो यह बिल्कुल ना सोचे में कुछ नहीं कर सकता सिर्फ और सिर्फ उनके पेरेंट्स को उस बच्चे को टाइम उनके टीचर्स को यह समझना होगा उसको पिक करना पड़ेगा कि इस बच्चे में क्या खासियत है क्या कॉलिटी है क्योंकि यह चीजे अगर साही टाइम पर पता लग जाती है ना तो आपकी लाइफ में चार चान लग जाते हैं और आप एक अच्छे एक सक्सेस्वल परसन बन सकते अपनी लाइफ में सपोर्ट्स आपना सक्सेस्वल बन जाएंगे तीसरे एस के साथ तो गाइज मिलते हैं नेक्स वीडियो में और वेरी वेस्ट थेंक्यू बॉइस